मुझा नमस्कार मैं हूं मनुष्टवारी और आप देख रहे हैं बुन्दिल खंडे इस तेजनी तो आई ये सुरुवात करते हैं दनमर की कुछ खास कबरों के साथ धार जलाके ग्राम पिपल्दा में बीर खेड़ा पती हनुमान मंदिर में आयोजित श्रीमद भागवत कथा की चतुर्थ दिवस भगवान श्री इष्ण का जन्मुस्व बड़ी ही धूमधाम से मनाया गया ग्राम पिपल्दा इवं आसपास छेत्र के श्रधालों में बड़ी संख्या में सम्मलित होकर भगवान का जन्मुस्व मनाया रोजाना भारी संख्या में श्रधालों कथा श्रवण करने पहुँच रही है कथा व्यास पंडित श्री दिप कृष्ण जी बैद ने कथा में चतुर्थ दिवस कहा कि जब जब भगवतों पर विबदा आती है और अधर्म धरा पर बढ़नी लगता है तब तब भगवान को अपने भक्तों की रक्षा एवं धर्म की पुनरस्थापना करने के लिए प्रभु को अवतरित होना ही पड़ता है कथा में नित्य पूजन एवं मूल पाठ आचारि पुजारी स्री शिवम जी शुकला के द्वारा किया जा रहा है मुखी अजमान श्री हरी राम जी मुकाती हरी बाउजी ने ग्राम भासियों एवं छेत्रवासियों से धर्म लाव उठाने की अपील की बग्दी राम चोहान बुंदिल खंड एक्सप्रेस नियूज धार हलाल के लिए इतना ही बुंदिल खंड की ताजा तरीन तमाम खबरें देखने के लिए बने रहे बुंदिल खंड एक्सप्रेस नियूज के साथ